अम्बा आईपी एस डॉक्टर रसित्यादव आशुतोर्ष बागरी के अथक ट्रयासों से अम्बा डिबीजन में पुलिस काफी सक्रिय है अम्बाह स्टियोपी राजिश कुमार सिंग राठो और वतीन थानों की पुलिस ने सयुक्तिकार बाहियों में सफलता हासिल की है महुआ थाना प्रभारी जिदिंद्र शर्मा ने मुक्बिर से मिली सूचना के आधार पर एक टीम गठित कर हत्यारों का एक बड़ा जखीरा पकड़ा है जिसमें तीन पिस्टल पॉच कट्टे एक अधिया को पकड़ा है इसी प्रकार अमभाह थाना प्रभारी ने अमभाह के पास कुमेहर पुरागाव से एक बलातुकारी को दरदबोचा है जो पडोस की महिला को धोस देकर बलातकार किया और अश्वलील फोटो खीच कर बलेक मेल कर परिशान कर रहा था परिशान महिला ने अमबाह थाना आकर रिपोर्ट की जिस पर बलात्यकारी को तुरंट पकड लिया गया इसी प्रकार नग्राथाना प्रभारी नरेश निरंजन ने अंदे कत्ल में सफलता हासिल की है अभी हाल ही में रंजीत सक्वार निवासी किशोडिक के पुराने सूचना दी की रामोतार सक्वार के खेत की मेट पर मेरी पत्नी की मृत्वस्था में लाश पड़ी है इस सूचना को पाकर आई पी एस डॉक्टर रसिता सुतोष ने जाकर मुआयना किया और सिसी कामरे में खर गोबाई वद दश्रत पुत्र गुलजारी को साथ दिखा गया और साक्षे पाकर दश्रत पुत्र गुलजारी को कड़ाई से पूछताच की तो उसने जुर्म कबूल कर लिया जिस पर पुलिस अधिक शक्त ने 5000 इनाम खोशित था संबादाता अंबाह केशव पंडित माननी है एडीजी महुदय है हमारे चंबल जोन के द्वारा एक विशेष अव्यान अवैद अतियारों और अवैद शराब के विरुद चलाया जा रहा है ने उनके द्वार नेशित किया गे इस पर रिक्सर प्रिक कारवाई करें इसके पालन में एडीजीपी महुदय है वर डीजी महुदय के निरेशा नुसार स्रीमान फुलिश अदिक्षक महुदय है असेत यादव साब द्वारा एक विशेष अव्यान अवैद अतियारों के विरुद चलाने बावत समझ ठाना प्रवारियों को निरेशित किया गया अबै कर निरेशन में इन को आज मुखुर द्वारा सुचना मिली कि दो व्यक्ति अवैद हतियार की खेप लेकर उत्तर प्रदेश पिनाट से होते हुए महुआ होते हुए इधर अंबा तरफ आने वाले हैं जिस पर की खाना प्रवारी महुआ जिसे ही शर्मा द्वारा अपने श्टाफ के साथ वहां चमल लणी के किनारे पर उसेयद घाट पर इन्होंने एमबुशिंग की तो एमबुशिंग के दौरान करीबन दो ढ़ाई बजे दुपेर की बात है कि दो व्यक्तित थेले लेकर जब उनके थेलों की तलासी ली गई तो एक व्यक्ति जिसने अपना नाम नहार सिंग पुत्र गाधि पाल और गढदी पाल सखवाज निवासिग राम गदौली का हुना रूसरा व्यक्ति रभी तोमर कुत्र राजाराम सिंग तोमर निवासिग गदौली का बताया नहार सिंग के वैक था उसकी तलासी एक त्रीन सब पंदावर एक त्रीन हुर्वार का शौड ना कोसे हुआ इसके बारे वाद क्या करवा हुग है हाँ कल एक महिला है उम्र 17 साल है यहां अम्मार में रहती है इसके रॉड़ा एक लिके ताविदन प्रस्टतर के रिपोर्ट की गई थी कि उसके पड़ाउस में रहने वाला एक रिंकु सखवार नाम का अरुपी है उस दिन इसके पती बाहर गए ते इस लाइग काम करते हैं बच्चे स्कूल में गए ते या खेली थी दोडाई वजे की बात है तब जिंकु सखवार आया और इसमें कट्टे का भै दिखा के उसके साथ जवरन बलातकार किया और किसी को भी बताने पर जान से मानने की धमकी थी उससे माहिला काफी भैवीत हो गई थी तब समय में रि बच्चा को उनके दोड़ाय विष्णा की गई और आरक्षत कुस्पेंद और योगेंद इनके दोड़ा बड़ी महनद से और टी आई शरी अकुल शिंद दोड़ा महनद से गेड़ा बंदी के कारशी को 24 गंटे कर दोड़ाय के अस्तार कर लिया है